हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है HP STUDIES में। My name is Keshav Katoch. So HP TET November 2024 की नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है। आज से आप फॉर्म जो है वो भर सकते हैं। तो इसी के लिए हमारा Online Batch जो है वो hp TET arts, Non medical और मेडिकल के लिए हमारा Online Batch जो है वो थर्ड ऑफ अक्टूबर से जो है वो स्टार्ट हो रहा है। तो जो भी बच्चे इसको ज्वाइन करना चाहते हैं वो निम्बस करियर से आपको डाउनलोड करके इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि इस hp TET के लिए आप क्वालिफाई होते हैं। ये पहली स्टेज होती है जिसमें आप HP TGT arts या Non medical और मेडिकल या फिर इसमें आप बाकी लैंग्वेज टीचर और प्लस आप इंग्लिश और उर्दू के लिए भी जो है वो टेट जो है वो देते हैं। तो इसमें क्या होता है कि आप पहले जैसे आप, आप ही टेट क्लियर करेंगे, क्वालिफाई करेंगे, तभी आप TGT arts, Non medical और मेडिकल के लिए एलिजिबल होते हैं। तो ये साल में दो बारी होता है। तो दूसरा इस साल का 2024 का नवंबर 15 से आपके जो है ये एग्जामिनेशन जो है वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले TGT, sorry TET arts की बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको इसमें दैट इज पांच सब्जेक्ट आपके इसमें होते हैं। पहला आपका चाइल्ड साइकोलॉजी मतलब सीडीपी की आप बात कर सकते हैं, जिसमें 30 क्वेश्चंस होंगे और 30 मार्क्स का होगा। फिर इंग्लिश लिटरेचर और ग्रामर भी 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स के होंगे आपके। फिर जनरल अवेयरनेस जिसमें आपको एचपीजी के भी होगा और हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी आपका इसमें इंक्लूड होता है और एनवायरमेंटल स्टडीज भी आपका इसमें आएगा। तो यहाँ पे 30 और 30 आपको यहाँ पे मार्क्स मिलेंगे और यहाँ पे सोशल स्टडीज भी आपको 60 मार्क्स की यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो टोटल 150 मार्क्स का यहाँ पे जो है वो आपका ये पेपर होने वाला है। उसके बाद दूसरी बात करते हैं हम यहाँ पे hp TET non medical की बात करते हैं। तो यहाँ पे आपका सीडीपी सेम रहता है 30 मार्क्स का, जनरल अवेयरनेस 30 मार्क्स का सेम रहता है, बट इसमें फिजिक्स, मैथ और केमिस्ट्री जो है वो आपका ऐड हो जाता है। तो ये भी 30 30 मार्क्स के आपके ऐड होते हैं और ये आपका टोटल पेपर 150 मार्क्स का हो जाता है। तो सीडीपी सब में सेम ही आपकी रहेगी और जनरल अवेयरनेस भी आपकी सब में सेम रहेगी। उसके बाद अगर हम बात करते हैं that is hp TET medical की, तो जिसमें आपका चाइल्ड साइकोलॉजी भी सेम रहेगा 30 मार्क्स का। केमिस्ट्री और बायो इसमें ऐड होता है, बायो आपको 60 मार्क्स की रहेगी, प्लस आपका केमिस्ट्री 30 मार्क्स रहेगा। इसमें आपका फिजिक्स और दैट इज मैथमेटिक्स आपका नहीं रहेगा और जनरल अवेयरनेस भी यहाँ पे 30 30 दैट इज 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स के आपको मिलेंगे। 150 मार्क्स का आपका टोटल पेपर जो है वही देखने को मिलेगा। अब इसमें जो है कि आपको ये जो आपको कोर्स प्रोवाइड किया जा रहा है, आप ध्यान से सुनिएगा कि इस कोर्स में आपको ध्यान में रखना कि आपको ये पहले तो यह है कि आपका रिकॉर्डेड बैच रहेगा आपका, ठीक है। रिकॉर्डेड बैच में आपको फुल सिलेबस जो है वो आपका करवाया जाएगा। फुल सिलेबस के साथ आपको क्लास नोट्स जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे, जो कि आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपके रहेंगे, ठीक है। आपका लाइव डाउट सेशन रहेगा, अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमें फ्राइडे को जो है वो भेज सकते हैं। और ये आपका फुल सिलेबस जो है वो आपका टाइम पे ही खत्म होगा। हिंदी और इंग्लिश में ही आपका टेस्ट रहेगा, प्लस टेस्ट सीरीज भी आपकी इसमें इंक्लूड रहेगी। तो जो भी बच्चे इसको ज्वाइन करेंगे सारी चीजें जो है वो आपको इसी बैच के अंदर जो है वो देखने को मिलेंगी। प्लस आपको करंट अफेयर्स भी यहाँ पे 1 ईयर का करंट अफेयर जो है वो आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको पीडीएफ नोट्स प्लस आपको वीकली वीडियो जो है वो इसमें देखने को मिलती है, ठीक है ना। हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों में रहेगा, टॉपिक वाइज टेस्ट रहेंगे, अपडेटेड नोट्स रहेंगे, लाइव डाउट सेशन आपका रहेगा। तो ये सभी चीजें आपको इसी बैच के अंदर जो है वो देखने को मिलेगी। और जैसे कि आपका बायो का हो गया, दैट इज केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स हो गया, मैथ हो गया, जनरल अवेयरनेस हो गया, एचपीजीके हो गया, सीडीपी हो गया, इन सब के नोट्स प्लस आपको वीडियोस जो है वो आपको इसी बैच में जो है वो देखने को मिलेंगी। अब ध्यान में रखिएगा कि ये बैच जो है ये थर्ड ऑफ अक्टूबर से जो है वो स्टार्ट हो रहा है। ये कोर्स आपका जो है वो बिफोर एग्जाम आपका कंप्लीट हो जाएगा, बट इसकी वैलिडिटी हमने एक साल की रखी है। एक साल की वैलिडिटी रहेगी आपकी, ठीक है। जो वीडियोस आपको मिलेंगे वो आपकी फर्दर किसी और एग्जामिनेशन की भी आप तैयारी कर रहे हैं तो वहां के लिए भी बेनिफिट जो है वो आपकी रहेगी, और इस बैच के लिए तो और इस आपका टेट एग्जामिनेशन के लिए तो ये बेनिफिशियल है ही है। फी अभी जो है वो हमने सभी की फीस, अदरवाइज अगर बोले Non Medical Medical की फीस अलग अलग है, बट अभी के लिए हमने जो है सभी की फीस जो है वो कॉमन फीस रखी है फिफ्टीन हंड्रेड। तो जो भी बच्चा अभी इसको ज्वाइन करता है तो फिफ्टीन हंड्रेड फीस में उसको वन ईयर की वैलिडिटी के साथ ये फुल कोर्स जो है वो देखने को मिलेगा। कोर्स स्टार्ट होगा आपका थर्ड ऑफ अक्टूबर से, बट ये कोर्स ओपन कब होगा? ये कोर्स ओपन होगा कल बारह बजे के बाद आपका ये कोर्स जो है वो ओपन होगा, मतलब ट्वेल्व पीएम के बाद ये कोर्स जो है वो ओपन हो जाएगा। तो जो बच्चे इसको ज्वाइन, जितना जल्दी आप ज्वाइन करेंगे, ठीक है, क्लासेस तो वैसे आपकी थर्ड ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट होगी। डेली आपको जो है वो फोर लेक्चर्स जो है वो इसमें दिए जाएंगे, तो डेली चार लेक्चर्स आपके इसमें मिलेंगे जिसमें आपका पूरा सिलेबस जो है वो कंप्लीट होगा। टाइम टेबल के अकॉर्डिंग जो है वो लेक्चर्स आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि अभी हमारे पास 48 डेज जो है वो हमारे पास हैं और आराम से आपका सिलेबस जो है वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस बैच को ज्वाइन करना है आपने तो निम्बस करियर्स ऐप को डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद आप रजिस्टर्ड हो जाइए। रजिस्टर होने के बाद आपको इस तरीके से ऐप ओपन देखने को मिलेगी। आपने कोर्स सेक्शन में जाना है। कोर्स सेक्शन में बहुत सारे कोर्सेज आपको मिलेंगे। आपने एचपी एग्जाम्स में जाना है। एचपी एग्जाम्स में आपको वहां पे टीचिंग एग्जाम्स भी देखने को मिलेगा। तो HP TET में आपने जाना है, जो कि अभी लेटेस्ट बैच है, Medical, Non Medical और दैट इज द Arts का। वो बैच को ज्वाइन करते ही आप उसमें वहीं पे अगर आप जाते हैं तो आप उस बैच में जो है डेमो लेक्चर्स को भी जो है वो देख सकते हैं, ठीक है। ध्यान में रखने, डेमो लेक्चर्स को भी आप देख सकते हैं। डेमो लेक्चर्स वहां पे अवेलेबल हैं। हर सब्जेक्ट का आपको फोल्डर में डेमो लेक्चर देखने को मिलेगा, जिससे आपको पता लगेगा किस तरीके की टीचिंग जो आपको देखने को मिलेगी। तो ध्यान में रखिएगा, डेमो लेक्चर जरूर लगाना और वहीं पे आप क्या बोलते हैं ज्वाइन करने के लिए पेमेंट भी जो है वो आप वहीं पे कर सकते हैं, ठीक है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट आता है तो seven eight one four eight four six two four eight पे आप हमसे बात करके भी इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। कोई और डिफिकल्टी आती है या कोई और आपको दिक्कत आती है बैच ज्वाइन करने में या फर्दर कोई इन्फॉर्मेशन के लिए तो आप हमें कॉन्टैक्ट जो है वो कर सकते हैं। This is the right batch for you HP TET examination, क्योंकि यही आपका पहला पड़ाव है, उसके बाद ही आप टीजीटी के लिए दैट इज एलिजिबल रहेंगे। अगर टीजीटी अगले साल स्टार्टिंग में आता है और इस इसका रिजल्ट जो है वो आपका अगर नवंबर में होता है, जनवरी तक आ जाता है, तो you are eligible for this, okay. तो ध्यान में रखना कि ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। जो बच्चे टीजीटी के लिए तैयारी कर रहे हैं, अगर टेट क्वालिफाई नहीं है तो ये नवंबर का टेट आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है, ठीक है ना। तो thank you very much, all the best.